फिर आपके प्यारे चैनल Jrtutorials में। सो एज you know हमने ऑलरेडी ट्वेल्थ बैच शुरू कर दिया है बायोलॉजी का और हमारे पांच लेसन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। आज इस लेक्चर से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा सिक्स्थ लेसन, ठीक है, जिसका नाम है plant water relation. Plant water relation मतलब इस लेसन में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि प्लांट और वाटर के बीच में क्या रिलेशन है, दोनों एक दूसरे के साथ कैसे कोरिलेट करते हैं, कैसे कोऑर्डिनेट करते हैं, वो सारी चीजें हम लोग इस लेसन में पढ़ने वाले हैं। आप लोगों को जैसे पता ही होगा कि वाटर बहुत ही ज्यादा मेन कंस्टिट्यूएंट है किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए, चाहे हम अपनी बात कर ले, हमारे लिए भी मेन कंस्टिट्यूएंट है वाटर, और प्लांट्स की भी बात कर ले तो प्लांट्स के लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है वाटर। क्यों? क्योंकि देखो एक जनरल से ह्यूमन बॉडी के अंदर सेवेंटी, अराउंड 65 टू 70% वाटर ही है, ठीक है। अगर मैं अपनी बात करूं, अपने वेट की बात करूं तो मेरे, मेरे वेट में अराउंड 65 टू 70% वाटर ही प्रेजेंट है। वैसे ही जैसा मेरे प्रेजेंट है वैसे ही आपके भी वेट में सेम चीज प्रेजेंट हो सकती है। लेकिन अगर मैं प्लांट की बात करूं तो प्लांट के एक सेल के अंदर अराउंड 90 टू 95% सिर्फ और सिर्फ वाटर कंस्टिट्यूएंट होता है। कितना? 90 टू सिर्फ 90 टू 95%। इसीलिए वाटर के लिए, सॉरी प्लांट के लिए वाटर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। सही बात है। तो इस लेसन में हम लोग यही पढ़ेंगे कि कैसे, कैसे प्लांट को वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, कौन से वाटर को एब्जॉर्ब करेगा और उसको कैसे दूसरे लेवल तक पहुंचाएगा, कैसे लीव्स तक पहुंचाएगा। देखो मेनली आप लोग ने पढ़ा होगा कि प्लांट्स के पास दो टिश्यूज होते हैं, एक होता है जाइलम और एक होता है फ्लोएम, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम किस किस से हेल्प करता है? देखो जो जाइलम होता है वो वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए हेल्प करता है। वाटर कहां पे एब्जॉर्ब होता है? रूट में एब्जॉर्ब होता है। सही बात है। प्लांट्स के हम लोग ने पार्ट्स पढ़े ना, जैसे अगर हम, हम लोग बात करें लीव्स की, तो लीव्स का क्या फंक्शन है? फोटोसिंथेसिस करना। फोटोसिंथेसिस करके क्या बनाना? फूड को प्रोड्यूस करना। और वो फूड कहां जाएगी? फिर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ सेल्स में पहुंचेगी। उस फूड को ट्रांसपोर्ट करने का काम किसका है? फ्लोएम का, ठीक है। उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम किसका है? फ्लोएम का। वैसे अगर मैं बात करूं फ्लावर का, तो फ्लावर का काम क्या है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम लोग ने ऑलरेडी फर्स्ट लेसन में पढ़ा हुआ है। सही बात है। फ्लावर का पूरा का पूरा हम लोग ने कर रखा है फर्स्ट लेसन, जिसने नहीं देखा है देख लेना। ओके, अगर हम लोग बात करें रूट का, तो रूट का फंक्शन क्या है? रूट का फंक्शन है वाटर अपने सराउंडिंग में से, ठीक है, सराउंडिंग के अंदर से वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना, ठीक है, वाटर को और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना। और वाटर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, क्योंकि देखो आप लोग ने फोटोसिंथेसिस पढ़ा होगा लास्ट ईयर इलेवेंथ में, आप लोग ने फोटोसिंथेसिस पढ़ा होगा, उसमें जो पी एस टू साइकिल थी, ठीक है, पी एस टू साइकिल क्या थी? इनिशिएशन होता था वहां पे फोटोसिंथेसिस का, जहां पे फोटोसिंथेसिस स्टार्ट होती थी, और वहां पे जो H plus atoms लगते थे, ठीक है, हाइड्रोजन प्लस एटम्स लगते थे, वो कहां से आते थे? वो नथिंग बट वाटर से ही आते थे। तो वाटर अगर नहीं रहेगा तो फोटोसिंथेसिस भी इनिशिएट नहीं हो पाएगी। समझ में आ रहा है? सो, सबसे इंपॉर्टेंट जो मॉलिक्यूल है एक प्लांट के लिए, वो हम लोग क्या कह सकते हैं? It is a water. तो यहां पे क्या लिखा है मैंने? Water is the main component of almost all the organisms, ठीक है। Water is main component almost all the organism. जितने भी ऑर्गेनिज्म आज तक तुम लोग दुनिया में देखे ना, वो सबके सब सबके सबके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? वाटर इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी आप लोग को डिस्कस किया, इसीलिए, ठीक है, इसीलिए हम लोग ने एक कहावत है इंग्लिश में जिसे कहा जाता है water is elixir of life, ठीक है। जैसे आप लोग ने हिंदी में सुना होगा ना, जल ही जीवन है, वैसे इंग्लिश में से क्या कहते हैं? एलिक्सियर ऑफ लाइफ। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं, कुछ यहाँ पे प्रॉपर्टीज दी हुई है वाटर की, अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ा तो आपको ऑलरेडी पता होगी ये सारी बातें, फिर भी इस लेसन में दी हुई है तो हम लोग को पढ़, पढ़ लेना चाहिए। देखो क्या क्या दिया है, water has very high specific heat, ठीक है, water has very high specific heat. Specific heat का मतलब क्या है? देखो, अगर मुझे एक मॉलिक्यूल लेना है वाटर का, वाटर का मॉलिक्यूल क्या होता है? एक ऑक्सीजन होता है, ठीक है, यहां से एक हाइड्रोजन कनेक्ट होता है और यहां से एक हाइड्रोजन कनेक्टेड होता है। तो ये बहुत ही स्टेबल मॉलिक्यूल है, ठीक है। वाटर का जो मॉलिक्यूल होता है बहुत ही ज्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल होता है, बहुत ही ज्यादा इनर्ट मॉलिक्यूल होता है, उसको तोड़ना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, ठीक है। तो अगर मुझे इस मॉलिक्यूल को तोड़ना है, ठीक है, इस मॉलिक्यूल को तोड़ना है, तो उस तोड़ने के लिए जो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए, उस, उस मॉलिक्यूल को तोड़ने के लिए जो minimum minimum amount of energy चाहिए, उसको हम लोग क्या कहेंगे? स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हीट, ठीक है। तो वाटर का जो स्पेसिफिक हीट है वो बहुत ही ज्यादा हाई है, ठीक है। वाटर का जो स्पेसिफिक हीट है वो बहुत ही ज्यादा क्या है, हाई है। मतलब इसको तोड़ने के लिए, इस मॉलिक्यूल को तोड़ने के लिए हमें बहुत ही ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी की जरूरत पड़ रही है। ये हमें क्या दिखा रहा है, क्या समझाने की कोशिश कर रहा है, यही कि वाटर बहुत ही ज्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल है और स्टेबल मॉलिक्यूल्स को तोड़ने के लिए ज्यादा एनर्जी की जरूरत लगती है। इतनी बातें क्लियर है। फिर water has very high heat of evaporation. अगर वाटर को मुझे इवापोरेट करना है तो उसके लिए भी मुझे बहुत ही ज्यादा हीट उसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। साथ ही साथ क्या है, they have very high heat of fusion. Fusion के लिए भी सिमिलरली उसको बहुत ही ज्यादा हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी। इतनी बातें क्लियर है। इसका मतलब ये सारी चीजें प्रॉपर्टीज हमको क्या दिखा रही है कि जो वाटर है वो बहुत ही ज्यादा क्या है, स्टेबल है। इसीलिए हम लोग वाटर को थर्मल बफर्स में यूज करते हैं, ठीक है। थर्मल बफर मतलब क्या, बफर सॉल्यूशन मतलब क्या होता है, आप लोग ने पढ़ा होगा कि बफर सॉल्यूशन हम लोग किसी भी सॉल्यूशन में ऐड करेंगे ना तो उसका नेचर नहीं चेंज होगा, ठीक है। जैसे हम लोग ने पीएच बफर पढ़ा होगा, पीएच बफर मतलब क्या होता है कि अगर मैं किसी भी सॉल्यूशन में पीएच बफर डाल दूं तो उस सॉल्यूशन का पीएच चेंज नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं नौ पीएच वाला बफर सॉल्यूशन डाल दूं तो उसका पीएच नाइन ही रहेगा, ठीक है, चेंज नहीं होगा। मतलब किसी भी चीज को स्टेबल करने के लिए हम लोग बफर सॉल्यूशन को इंट्रोड्यूस करते हैं। वैसे ही अगर आपको किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर स्टेबल करना है, ठीक है, किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर को स्टेबल रखना है तो हम लोग क्या यूज करेंगे, वाटर, क्योंकि वाटर को हम लोग क्या कहते हैं, थर्मल बफर। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। वाटर को हम लोग क्या कहते हैं, थर्मल बफर। ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो एक और चीज लिखा है मैंने यहाँ पे, water has very good adhesive and cohesive force. आप लोग ने फिजिक्स में पढ़ा होगा ये अधेसिव फोर्स मतलब क्या होता है और कोहेसिव फोर्स मतलब क्या होता है। देखो अधेसिव फोर्स मतलब क्या कि दो अलग अलग कंपोनेंट है, ठीक है, दो अलग अलग कंपोनेंट है, उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है अट्रैक्शन का, उसे मैं अधेसिव फोर्स बोलता हूं। जैसे फॉर एन एग्जांपल यहां पे एक प्लास्टिक की पाइप रखी है, ठीक है, एक प्लास्टिक की पाइप रखी है और यहां पे एक छोटा सा वाटर मॉलिक्यूल है। अब जैसे ये वाटर मॉलिक्यूल इसे चिपकेगा, ऐसे वाटर मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, इससे यहां से ऐसे चिपक जाएगा, ठीक है। वाटर मॉलिक्यूल थोड़ा भी उसको पास लेके आओ तो वो क्या हो जाएगा, एक दूसरे से चिपक जाएगा। ऑल्दो इसके बीच में ये जो फोर्स लग रहा है, ठीक है, जो फोर्स लग रहा है, ये दोनों क्या है, अलग मॉलिक्यूल है। ऑल्दो दोनों अलग मॉलिक्यूल है, लेकिन इन दोनों के बीच में क्या लग रहा है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है। इसी चीज को हम लोग क्या कहेंगे, अधेसिव फोर्स, ठीक है, इसी चीज को हम लोग क्या कहेंगे, अधेसिव फोर्स। या फिर अगर तुम लोग कभी दो वाटर ड्रॉपलेट रखो साथ में, ठीक है, आपने देखा होगा अगर आप दो वाटर ड्रॉपलेट को साथ में रखो और वो थोड़ा सा भी आसपास आते हैं ना, तो फटाक से एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, दोनों कंबाइन हो जाते हैं, बाइंड हो जाते हैं। तो उस चीज को हम लोग क्या कहेंगे, cohesive cohesive force. Cohesive force मतलब क्या कि दोनों सेम कंपोनेंट होने चाहिए, ठीक है। कोहेसिव फोर्स मतलब क्या, दोनों सेम कंपोनेंट होने चाहिए, अगर वाटर की बात कर रहा हूं मैं तो दूसरा भी क्या होना चाहिए, वाटर। तो वाटर और वाटर के बीच में जो फोर्स देखने मिल रहा है वो हम लोग क्या कहेंगे, कोहेसिव फोर्स। और अगर वाटर और किसी दूसरे चीज के बीच में, ठीक है, वाटर और किसी दूसरे, फॉर एग्जांपल वाटर की एक ड्रॉपलेट रखी है, उसको आप ऐसे टच करने जाओ, ठीक है, ऐसे टच करोगे तो वो क्या हो जाएगा, फटाक से आपके हाथ में देखो हल्का सा चिपक जाता है, फोर्स दिखाता है एक अट्रैक्शन, वो क्या होगा, अधेसिव फोर्स। समझ में आ रही बात? तो water has also very good adhesive and cohesive force, मतलब वाटर का अधेसिव फोर्स भी ज्यादा होता है और कोहेसिव फोर्स भी ज्यादा होता है। ये जनरल से क्या है, प्रॉपर्टी है वाटर के बारे में। इतनी बातें क्लियर है। अब हम लोग पढ़ेंगे कि ये वाटर को एब्जॉर्ब कौन करेगा, रूट, ठीक है, एब्जॉर्ब कौन करेगा यहाँ पे, रूट। तो हम लोग रूट के बारे में कुछ चीजें जानेंगे। क्या क्या जानेंगे, देखो यहाँ पे root is the main organ for the water and mineral absorption, ठीक है, रूट ही वो मेन ऑर्गन होता है पूरे प्लांट के अंदर जो क्या करता है, वाटर को एब्जॉर्ब करता है, साथ ही साथ कुछ मिनरल्स को भी एब्जॉर्ब करता है। सिर्फ वाटर इज एसेंशियल नहीं होता, कुछ मिनरल्स भी क्या होता है आपके बॉडी, प्लांट की बॉडी में नेसेसरी होता है, ठीक है। हमारे लिए भी मिनरल जरूरी है, प्लांट के लिए भी जरूरी है, इसीलिए रूट का काम है एब्जॉर्ब करना वाटर को भी और साथ ही साथ कुछ मिनरल्स को भी। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, वाटर को भी एब्जॉर्ब करना और मिनरल्स को भी एब्जॉर्ब करना उसी का ही काम है, ठीक है। एक और बात, अगर मैं बात करूं एपिफाइटिक प्लांट की, एपिफाइटिक प्लांट क्या होता है, ध्यान से सुनो, कहां बना है, यहां पर बनाता है, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूं, यहां पे मैं आपको समझाता हूं एपिफाइटिक प्लांट क्या होता है। देखो नॉर्मली फॉर एन एग्जांपल ये एक प्लांट है, ठीक है, ये एक ट्री है और इस ट्री के ऊपर यहां से एक ब्रांच निकला है, ठीक है, ये ट्री के ऊपर क्या निकला है, यहां से एक ब्रांच निकला है। तो अगर इस ब्रांच के ऊपर, ठीक है, इस ब्रांच के ऊपर कोई दूसरा प्लांट उग जाए, यहां पे इस ब्रांच के ऊपर क्या उग जाए, एक दूसरा प्लांट उग जाए। अब इस प्लांट के रूट कहां होंगे, ये रूट या ये क्या इससे खाना चुराएगा, बिल्कुल भी नहीं, इसका खुद का भी तो रूट चाहिए। तो इसके रूट्स कैसे ये आएंगे, ठीक है, इसके रूट इसके रूट्स कहां से आएंगे, तो इसके बॉडी में एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है जो कुछ ऐसे ऐसे गया रहता है और कहां कनेक्टेड रहता है, सॉइल में कनेक्टेड रहता है, ठीक है। इसके यहाँ पे देखो, इसका पेड़ यहाँ पे है, ठीक है, इस, इस जो ऑर्गेनिज्म है इसका पेड़ कहाँ पे है, ऊपर है। ये खुद किसी भी सरफेस के ऊपर नहीं ग्रो हो रहा है, ठीक है, ये प्लांट जो प्लांट है ये खुद किसी भी सरफेस के ऊपर नहीं ग्रो हो रहा है, ये ग्रो हो रहा है किसी दूसरे प्लांट के ऊपर। ये क्या हो रहा है, किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो हो रहा है। तो ऐसे प्लांट्स को हम लोग कहते हैं एपीफाइटिक प्लांट, ठीक है, एपीफाइटिक प्लांट। तो ऐसे प्लांट्स के ऊपर एक स्पेशल टाइप का टिश्यू प्रेजेंट होता है इनके अंदर, ठीक है, ऐसे टाइप के प्लांट्स के एक स्पेशल टाइप का टिश्यू प्रेजेंट होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वेलामिन, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वेलामिन। अब वेलामिन का फंक्शन क्या है कि जो भी रूट से एब्जॉर्ब हुई है चीजें, ठीक है, एब्जॉर्ब हुई है, क्या क्या एब्जॉर्ब होता है, वाटर और मिनरल, ये सारी चीजों को ट्रांसमिट करना ऊपर तक, ठीक है, उसको ट्रांसमिट करना ऊपर तक। अब देखो मेन प्लांट के अंदर भी यही चीजें हो रही हैं, इसके अंदर भी यही चीजें हो रही हैं, लेकिन वाटर ये वाले सेल्स भी यूज कर रहे हैं, यहाँ वाले सेल्स भी यूज कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ वाले सेल्स भी यूज कर रहे हैं, यहाँ वाले, मतलब ये स्टेम वाला पोर्शन भी यूज कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं होता, इसके अंदर ये सीधा जाता है और सिर्फ यूज कहां पे होता है, इस प्लांट के ऊपर होता है। इतनी बातें क्लियर है। ऐसे प्लांट्स कहां उगते हैं, ऐसे प्लांट्स उन कंडीशन में उगते हैं जहां पे नीचे तक सनलाइट नहीं पहुंच पाती। अगर फॉर एन एग्जांपल बहुत ही ज्यादा रेन फॉरेस्ट है, बहुत बड़ा रेन फॉरेस्ट है, यहाँ पे नीचे सनलाइट नहीं आ पा रही है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये प्लांट क्या होगा, ऊपर साइड ग्रो हो जाएगा, किसी दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो हो जाएगा ताकि उसको सनलाइट मिल सके। इतनी बातें क्लियर है, ये सब समझ में आ गया, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, in epiphytic plant there is a special cell, ठीक है, in epiphytic plant there is a special cell जिसको हम लोग क्या कहते हैं, वेलामिन, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वेलामिन, जो क्या कर, जिसका काम क्या है, वाटर को ट्रांसपोर्ट करना। इतनी बातें क्लियर है। ये एक रूट का ही मॉडिफिकेशन है, जनरल सा रूट का ही मॉडिफिकेशन है। अगर मैं बात करूं तो रूट के पास चार डिफरेंट रीजन होते हैं, ठीक है। एक रूट के पास कितने रीजन होते हैं, चार डिफरेंट रीजन होते हैं। कौन कौन से रीजन है वो, रूट ऑफ एब्जॉर्प्शन, ठीक है, रूट रीजन ऑफ एब्जॉर्प्शन, जहां पे एक्चुअल एब्जॉर्प्शन हो रही है, ठीक है, जहां पे क्या हो रही है, एक्चुअल एब्जॉर्प्शन हो रही है, और रूट्स के ऊपर रूट हेयर निकल गए हैं। रूट हेयर क्या होता है मैं भी आप लोगों को बताता हूं। रूट हेयर यहां पे निकल गए हैं, उन जगह को ही हम लोग क्या कहेंगे, रूट ऑफ एब्जॉर्प्शन। फिर उसके नीचे एक और होती है जहां पे हम लोग कहते हैं मैच्योराइजेशन जोन, ठीक है, जहां पे जो सेल्स होते हैं वो मैच्योर होते हैं, जो सेल्स क्या होते हैं, न्यू न्यू सेल्स फॉर्म हो रहे हैं। देखो रूट बढ़ते जा रही है, फॉर एग्जाम्पल ये रूट है, ठीक है, ये रूट है, तो ये नीचे वाला रूट कैप होगा। अब ये रूट बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, तो यहाँ पे न्यू न्यू सेल्स फॉर्म होते जा रहे हैं, फॉर्म होते जा रहे हैं और वो मैच्योर होते जा रहे हैं। इतनी बातें क्लियर है। तो ये होगा मैच्योराइजेशन जोन। फिर होगा जोन ऑफ इलोंगेशन, ठीक है, जोन ऑफ इलोंगेशन, जहां पे रूट हमारी क्या हो रही है, इलोंगेट हो रही है। और लास्ट है हमारा मेरिस्टेमेटिक रीजन। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू हम लोग ने पढ़ा है, जहां से न्यू न्यू जहां से एक टिप पे प्रेजेंट होता है ना, फॉर एग्जांपल ये रूट है तो इस, इसके टिप पे क्या प्रेजेंट होगा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू प्रेजेंट होगा, जहां से इसका इलोंगेशन टेक प्लेस होगा। तो उस टिश्यू, उस जहां पे उस वो टिश्यू प्रेजेंट होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, मेरिस्टेमेटिक रीजन। देखो यहाँ पे इस डायग्राम में देखो, यहाँ पे आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये वाला जो रीजन है, ठीक है, ये वाला जो रीजन दिख रहा है, it is a meristematic region, जहां पे क्या प्रेजेंट होंगी, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू प्रेजेंट होगी। क्या प्रेजेंट होगी, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। और मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का काम ही है कि वो हमेशा एज, मतलब हमेशा एज पे प्रेजेंट रहता है, हमेशा टिप पे प्रेजेंट रहता है, ताकि क्या करवा पाए, वो ग्रोथ करवा पाए प्लांट की, ठीक है। चाहे हम लोग ऊपर बात करें एपिकल की या फिर हम लोग बात करें रेडिकल की, रेडिकल में भी प्रेजेंट होगा और एपिकल वाले साइड में भी प्रेजेंट होगा। फिर हम लोग बात करें यहाँ पे जोन ऑफ इलोंगेशन की, देखो ये है जोन ऑफ इलोंगेशन, दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये है जोन ऑफ इलोंगेशन, ये है मैच्योराइजेशन जोन, समझ में आ रही बात। तो ये वाला मेरिस्टेमेटिक रीजन, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक रीजन जहां से बढ़ते जा रहा है, जैसे ये बढ़ रहा है यहाँ पे क्या हो रहा है, जोन ऑफ इलोंगेशन, ये वाला पोर्शन क्या होते जा रहा है, इलोंग होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। किसकी वजह से बढ़ते जा रहा है, ये मेरिस्टेमेटिक रीजन की वजह से बढ़ते जा रहा है। इतनी बातें क्लियर है। इसके ऊपर जो रूट हेयर वाला पोर्शन दिख रहा है, ये वाला, it is the absorption region, ठीक है, ये कौन सा रीजन है, एब्जॉर्प्शन रीजन, जहां पे क्या प्रेजेंट होते हैं, रूट हेयर जोन, जिसको रूट हेयर जोन भी बोलते हैं, या फिर इसे यहीं पे क्या प्रेजेंट होते हैं, रूट हेयर्स प्रेजेंट होते हैं। और हम जहां पे रूट हेयर्स प्रेजेंट होंगे वही क्या करवाएंगे, एब्जॉर्प्शन करवाएंगे। इतनी बातें क्लियर है। और सबसे उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, मैचुरेशन जोन, ठीक है, उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, मैचुरेशन जोन। अब देखो कैसे रूट हेयर एब्जॉर्प्शन करवाते हैं वो समझो, ठीक है, रूट हेयर क्या होते हैं वो समझो, और रूट हेयर कैसे एब्जॉर्प्शन करवाते हैं वो समझ में देखो। देखो रूट हेयर एपिडर्मिस लेयर से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? एपिडर्मिस लेयर से बना हुआ है। अब एपिडर्मिस का एक सिंगल सा सेल, ठीक है, एपिडर्मिस का एक सिंगल सा सेल क्या हो जाता है? इलोंग हो जाता है, ठीक है। एपिडर्मिस का एक सिंगल सा सेल क्या हो जाता है? इलोंग हो जाता है। फॉर एन एग्जांपल ये एक सिंगल सा सेल होगा, ठीक है। अब ये क्या हो गया, यहां से इलोंग हो गया, मतलब ये यहां से गया और ये ऐसे कुछ इलोंग होने लगा, ठीक है, ऐसे कुछ इलोंग होने लगा और ये क्या बना दिया यहाँ पे? रूट हेयर बना दिया। देखिए मैं दिख रहा है यहाँ पे ये स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको। So it is the one cell, it is the one cell और यहाँ पे एक वन सेल है। अब ये सेल क्या हो चुका है, देखो इट, ये सेल क्या हो चुका है, इलोंग हो चुका है। इसलिए हम लोग ये लिख सकते हैं कि रूट हेयर इज यूनिसेलुलर, ठीक है। आपके बुक में एक लाइन लिखी हुई है कि root hair is unicellular, root hair is unicellular. Unicellular मतलब क्या कि ये सिर्फ कितने सेल से बना हुआ है, एक सेल से बना हुआ है। साथ ही साथ दे आर कलरलेस, कलर की जरूरत क्या है भाई इनको, ठीक है, इनको कोई कलर की जरूरत है? फ्लावर को कलर की जरूरत होती है ना, अट्रैक्ट अट्रैक्ट करने के लिए दूसरे बर्ड्स को, दूसरे इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने के लिए फ्लावर को कलर की जरूरत होती है। रूट्स को क्या ही जरूरत है, उनको क्यों दिए कलर। फिर और कौन कौन सी चीजें हैं यहाँ पे, ये हो गया यूनिसेलुलर वाला पार्ट, ठीक है। ये तो एक बात समझ में आ गई कि ये क्या है, यूनिसेलुलर है, साथ ही साथ ये क्या है, कलरलेस है। और हम लोग बात कर सकते हैं, सो इसके अंदर देखो ये जो वैक्यूल है इसका साइज कितना बड़ा है, देख रहे हो यहाँ पे, ये जो वैक्यूल है इसका साइज कितना ज्यादा बड़ा है, समझ में आ रही बात। सो, इसका साइज भी बहुत बड़ा होता है इसके अंदर। ऑल्दो यहाँ पे दो सेल्स प्रेजेंट होते हैं, दो वॉल प्रेजेंट होते हैं, तो थोड़ा ऊपर कर देते हैं। देखो इसके अंदर दो वॉल हैं, एक है सेल वॉल और एक है सेल मेम्ब्रेन। हम लोग को पता है प्लांट के अंदर सेल वॉल भी प्रेजेंट होता है और सेल मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होता है। जो एनिमल टिश्यू होता है उसके अंदर सिर्फ क्या प्रेजेंट होता है, सेल मेम्ब्रेन। लेकिन अगर मैं बात करूं प्लांट की, तो प्लांट के अंदर सेल वॉल भी प्रेजेंट होगा और सेल मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होगी, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसके साइज की, कितना लंबा होता है रूट हेयर, तो root hair around around one one two sorry one to ten millimetre, ठीक है, वन टू टेन एम एम जितना लंबा हो सकता है आपका एक रूट हेयर, ठीक है। एक रूट हेयर इतना लंबा हो सकता है, जो कि किससे बना हुआ है, सिर्फ एक सेल से बना हुआ है। ऑल्दो ये सिर्फ एक सेल से बना हुआ है तो इसके ऊपर कोई और फर्दर ब्रांचेस नहीं निकलेंगे। जैसे ये एग्जांपल ब्रांच निकल गया तो इसके ऊपर और कोई ब्रांचेस नहीं निकलेंगी, तो इट इज अनब्रांच, ये भी लिख सकते हो आप, ठीक है, इट इज अनब्रांच। तो कौन कौन सी चीजें होंगी, ध्यान दो, इट इज अनब्रांच, ठीक है, इसके ऊपर कोई ब्रांचेस नहीं प्रेजेंट है। इट इज यूनिसेलुलर, ये यूनिसेलुलर है, और इट इज कलरलेस, और इसका साइज कितना होता है, अराउंड वन टू टेन मिलीमीटर, ठीक है, एक से दस मिलीमीटर के बीच में इसका साइज होता है। अगर मैं बात करूं तो इसके ऊपर कितने सेल वॉल प्रेजेंट होते हैं, कितने वॉल्स प्रेजेंट होते हैं, तो एक है सेल वॉल, ठीक है, और एक है सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, एक है सेल वॉल और एक है सेल मेम्ब्रेन। जो सेल वॉल है, cell wall is freely permeable, Cell wall is freely permeable. अब इसका क्या मतलब है परमिएबल, ठीक है, अब इसका क्या मतलब है, देखो परमिएबल का मतलब होता है आप किसी भी चीज को अंदर आने दो, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल मेरा गेट है, मेरा घर है, उसका गेट है, तो मैं गेट खोल के रखूं तो कोई भी अंदर आ जाएगा, ठीक है, कोई भी पर्सन अंदर घुस जाएगा, तो वो क्या है, फ्रीली परमिएबल है। सेल वॉल क्या होती है, हमेशा फ्रीली परमिएबल होती है, वो किसी भी आयंस को, किसी भी मॉलिक्यूल्स को, किसी भी एलिमेंट्स को वो अंदर आ जाने देती है, ठीक है, उसको पास करने दे देती है। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो जैसे सेल्स, ऐसे वॉल जो क्या कर दे, खुद को पास कर देते थे, उन्हें हम क्या कहेंगे, फ्रीली परमिएबल। लेकिन सेल मेम्ब्रेन नहीं करने देती, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन कभी भी अपने ऊपर से किसी चीज को पास नहीं करने देती, ऑल्दो ये कुछ कुछ चीजों को सिर्फ करने देती है, मतलब ये फ्रीली परमिएबल नहीं है, ये परमिएबल तो है, ठीक है, ये परमिएबल तो है, मतलब कुछ कुछ चीजों को ये पास करने दे रही है, बट ये हर चीज को पास नहीं करने दे रही है सेल वॉल की तरह। So it is partially permeable, ठीक है, इसी चीज को हम लोग कहते हैं सेमी परमिएबल। पार्शियली के लिए अच्छा वर्ड क्या हो जाएगा, सेमी परमिएबल। समझ में आ रही बात, ठीक है, समझ में आ रही, इतनी बात समझ में आ रही है कि सेल वॉल जो है वो फ्रीली परमिएबल है, मतलब वो कोई भी चीज को अंदर घुसने दे देगी, तो बैक्टीरिया भी अंदर घुस सकते हैं, वायरसेस भी अंदर घुस सकते हैं, लेकिन सेल मेम्ब्रेन बोलेगी ना, ठीक है, मैं सबको अंदर घुसने नहीं दूंगी, तो इट इज सेमी परमिएबल। तो सेमी परमिएबल से कौन कौन सी चीजें घुस सकती है, जो छोटे छोटे आयंस होते हैं, ठीक है, जो छोटे छोटे आयंस होते हैं वो अंदर जा सकते हैं, जो वाटर होता है, ठीक है, वाटर अंदर जा सकता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन में। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई। अब हम लोग को नेक्स्ट क्या पढ़ना है, ठीक है, नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है वाटर फॉर एब्जॉर्प्शन। हम लोग ने पढ़ लिया कि एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, कौन करता है, ठीक है, रूट के बारे में पढ़ लिया। अब एब्जॉर्प्शन को प्रोसेस देखना है कि कैसे कैसे एब्जॉर्प्शन हो रहा है, कहां से चीजें कहां ट्रांसफर हो रही हैं। इतनी बातें क्लियर है। इस चीज को समझाने के लिए, ठीक है, इस चीज को समझाने के लिए मुझे आपको और कुछ चीजें समझानी पड़ेंगी। यहां पे देखो, मुझे आपको एक और चीज समझानी पड़ेगी कि सॉल्यूट क्या होता है, ठीक है, सॉल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, सॉल्यूशन क्या होता है, इन सारी चीजों का मतलब आपको पता होना चाहिए। सॉल्यूट का मतलब क्या होता है, सॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है। साथ ही साथ एक और चीज है जिसे हम लोग कहते हैं वाटर पोटेंशियल, ठीक है, वाटर पोटेंशियल। अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएंगी तो आपको आगे का ऑस्मोसिस, डिफ्यूजन, ये सारी चीजें भी समझ में आ जाएंगी, इजी है, ठीक है। देखो एक सॉल्यूशन ले लो, फॉर एन एग्जांपल मुझे, मुझे नींबू पानी बनाना है, ठीक है, फॉर एन एग्जांपल मुझे क्या बनाना है, नींबू पानी, बेस्ट एग्जांपल है सॉल्यूशन का। तो मैं क्या करूंगा, उसके लिए वाटर लूंगा, ठीक है, उसके लिए वाटर लूंगा, उसमें नींबू डालूंगा और उसके अंदर क्या डालूंगा, शक्कर डालूंगा, नमक डालूंगा। तो जितना मैं वाटर ले रहा हूं, ठीक है, जितना मैं क्वांटिटी ऑफ वाटर ले रहा हूं, क्या उतना ही क्वांटिटी में मैं शक्कर भी लूंगा, क्या उतनी ही क्वांटिटी में मैं नमक भी लूंगा, उतनी क्वांटिटी में नींबू लूंगा? ऐसा नहीं, ठीक है। नींबू की क्वांटिटी कम होगी, ठीक है, शक्कर की क्वांटिटी कम होगी और जो नमक है उसकी क्वांटिटी क्या होगी, कम होगी, लेकिन जो वाटर है उसकी क्वांटिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। समझ में आ रही बात, उसकी क्वांटिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो जो नींबू पानी है, फॉर एग्जाम्पल ये मेरा ग्लास है, ये मेरा ग्लास है जिसके अंदर मैं नींबू पानी पीने वाला हूं, तो जो पूरा नींबू पानी है वो क्या है, सॉल्यूशन है, वो क्या है, पूरा सॉल्यूशन। सॉल्यूशन तुम लोग समझते हो ना, किसी भी अलग अलग चीज का मिक्सचर, किसी भी अलग अलग चीज का क्या है, मिक्सचर, उसे मैं क्या कहूंगा, सॉल्यूशन। अब इस सॉल्यूशन में जिसकी क्वांटिटी कम होती है, ठीक है, जिसकी क्वांटिटी कम होती है, इसका मतलब हम लोग उस चीज को किसी दूसरे चीज में मिला रहे हैं। जैसे अगर मैं बात करूं शक्कर की, तो शक्कर को मैं मिला रहा हूं पानी के अंदर, ठीक है, तो पानी की क्वांटिटी ज्यादा है, तो जिस भी चीज की क्वांटिटी ज्यादा होती है उसे हम लोग कहते हैं सॉल्वेंट, ठीक है, जिस भी चीज की क्वांटिटी ज्यादा होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सॉल्वेंट, और जिसकी भी क्वांटिटी कम होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सॉल्यूट, ठीक है, जिस भी चीज की क्वांटिटी क्या होती है, ठीक है, अब सही है, तो जिस भी चीज की क्या होगी क्वांटिटी कम होगी उसे मैं क्या कहूंगा, सॉल्यूट, जिसकी क्वांटिटी क्या होगी ज्यादा होगी उसे मैं क्या कहूंगा, सॉल्वेंट। इसका मतलब मेरा जो नींबू है, मेरा जो शक्कर है और मेरा जो नमक है वो क्या है, सॉल्यूट है, और वो मैं उसको किसमें मिला रहा हूं, वाटर के अंदर मिला रहा हूं, तो वाटर क्या हो जाएगा मेरा सॉल्वेंट। और जैसे ही सॉल्यूट और सॉल्वेंट ऐड हो जाएंगे, ठीक है, जैसे ही सॉल्यूट और सॉल्वेंट ऐड हो जाएंगे मुझे क्या मिल जाएगा, सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है, मुझे क्या मिल जाएगा, सॉल्यूशन मिल जाएगा। एक बात और समझ लो कि जो वाटर है, वाटर को हम लोग यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। ये वर्ड आपने कहीं तो कहीं सुना होगा, नहीं सुना होगा तो सुन लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। सॉल्वेंट मतलब मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जिसमें कोई भी चीज डिसॉल्व हो जाए, ठीक है, कोई भी चीज क्या हो जाए, डिसॉल्व होता है, हो जाए, तो वाटर एक ऐसा सॉल्वेंट है, ठीक है, वाटर एक ऐसा सॉल्वेंट है जो मैक्सिमम चीजों को डिसॉल्व कर लेता है, ठीक है। मैक्सिमम इस दुनिया में जो चीजें मिलती है ना वो क्या हो जाती है, वाटर के अंदर डिसॉल्व हो जाती है। कुछ कुछ चीजें डिसॉल्व नहीं हो पाती, जैसे ऑयल हो गया, ऑयल वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता, लेकिन मैक्सिमम जो चीजें हैं ना वो वाटर के अंदर क्या हो सकती है, डिसॉल्व हो सकती है। इसीलिए वाटर को हम लोग क्या कहते हैं, water is a universal solvent. इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें समझ में, water is an universal solvent. अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं वाटर पोटेंशियल के बारे में कि वाटर पोटेंशियल क्या होता है। सुनो ध्यान से, देखो फॉर एन एग्जांपल ये एक कंटेनर है, मैंने एक कंटेनर ले लिया, ठीक है, मैंने एक कंटेनर ले लिया। अब इस कंटेनर के अंदर मैंने बहुत ज्यादा वाटर भर दिया, ठीक है, इस कंटेनर के अंदर मैंने क्या डाल दिया, वाटर डाल दिया। यहाँ पे पूरा वाटर ही वाटर है, मतलब इसके अंदर बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल आ गए, ठीक है, बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल आ गए। अब वाटर जब तक फ्री रहेंगे, वाटर जब तक फ्री रहेंगे वो एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन इजीली मूव कर सकते हैं, ठीक है। वाटर जब तक फ्री रहेंगे वो एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन तक इजीली मूव कर सकते हैं। इसका मतलब इनके अंदर क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। ये मूव कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, इनके अंदर काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, एक काइनेटिक एनर्जी है ना इनके अंदर। क्यों क्यों भैया काइनेटिक एनर्जी है, क्योंकि ये वाटर क्या हो रहा है, मूव कर रहे हैं वाटर के अंदर, इसके जो मॉलिक्यूल्स है वो क्या हो रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हैं। सो इसी वाटर की एनर्जी को, ठीक है, इसी वाटर की एनर्जी को हम लोग क्या कहते हैं, वाटर पोटेंशियल, ठीक है, वाटर की इसी एनर्जी को हम लोग क्या कहते हैं, वाटर पोटेंशियल। अब तुम लोग अगर इसके अंदर कोई आयन डाल दो, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इसके अंदर एल्यूमिनियम डाल दिया, ठीक है, मैंने इसके अंदर क्या डाल दिया, एल्यूमिनियम डाल दिया, फिर सिलिकॉन डाल दिया, कोई भी आयन डाल दो, तो ये क्या हो जाएंगे, एल्यूमिनियम क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, तो वो क्या करेगा, जितने भी वाटर्स हैं उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा। अगर वो उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो ये जो वाटर है, ठीक है, इनका अभी तक जो फ्रीली मोशन हो रहा था वो फ्रीली मोशन क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। समझ में आ रही बात? उनका जो फ्री मोशन है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इसका मतलब उनका फ्री मोशन रिड्यूस हुआ, मतलब उनका वाटर पोटेंशियल भी क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, उनका काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। समझ में आ रही बात? तो जितना वाटर प्योर होगा, ठीक है, जितना वाटर क्या होगा, प्योर होगा, उतना ही ज्यादा वो उसके उतना ही अंदर ज्यादा वाटर पोटेंशियल होगा, ठीक है, उसकी एनर्जी उतनी ही ज्यादा होगी। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, समझ में आया वाटर पोटेंशियल क्या होता है। तो जितना ज्यादा वाटर पोटेंशियल है, ठीक है, जितना ज्यादा वाटर पोटेंशियल है उतना ही उसके अंदर क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी, और वो एक कॉन्सेंट्रेशन से दूसरे कॉन्सेंट्रेशन इजीली मूव कर पाएगा। इतनी बातें क्लियर है, समझ में आई ये बात, ठीक है। तो I hope आपको ये सब समझ में आया होगा। ये बातें सुन लो, वाटर फॉर एब्जॉर्प्शन, ठीक है, अब हमारे टॉपिक में वापस आते हैं, वाटर फॉर एब्जॉर्प्शन, कि वाटर किस, कौन कौन से वाटर अवेलेबल होते हैं एब्जॉर्प्शन के लिए। अब देखो, अब जैसे आप लोग ने देखा होगा कि हम लोग वाटर को पानी देते हैं, ठीक है, वाटर बोल रहा हूं, प्लांट को पानी देते हैं, वाटर क्या ही पानी दोगे। तो जब हम लोग प्लांट को पानी देते हैं तो आप लोग क्या लगता होगा कि वाटर क्या, प्लांट क्या कर रहा है, वो पानी को डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर ले रहा है, पर नहीं, सारे के सारे जो वाटर होते हैं ना वो एब्जॉर्प्शन के लिए नहीं होते। टोटल चार प्रकार के वाटर होते हैं, ठीक है, कितने प्रकार के वाटर होते हैं, चार प्रकार के वाटर होते हैं, और इन चार टाइप्स में से सिर्फ और सिर्फ एक टाइप ही वाटर एब्जॉर्प्शन के लिए ये है, कंपैटिबल है, बाकी के सारे के सारे वाटर कंपैटिबल नहीं है, ठीक है। देखो कौन कौन से वाटर है। सबसे पहला है हम लोग को पढ़ना है ग्रेविटेशनल वाटर, ठीक है। सबसे पहला क्या है, ग्रेविटेशनल वाटर। ग्रेविटेशनल वाटर मतलब क्या, देखो नाम से सुनने में लग रहा है ग्रेविटेशनल वाटर, मतलब कहीं ना कहीं इसमें ग्रेविटी इन्वॉल्व होगी। अब ग्रेविटी का फंक्शन क्या होता है, ग्रेविटी मतलब क्या होती है कि वो कोई भी चीज को अपनी तरफ खींचती है, ठीक है। अर्थ क्या करती है, कोई भी चीज को अपनी तरफ पुल करती है, इसी चीज को हम लोग ग्रेविटी कहते हैं। तो ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल वाटर क्या होता है, वो वाटर जो आपके सॉइल के अंदर प्रेजेंट है और ग्रेविटी इसको नीचे खींचे जा रही है, मतलब वो वाटर सॉइल के अंदर अंदर जाते जा रहा है, जाते जा रहा है, ठीक है। उस वाटर को हम लोग क्या कहेंगे, ग्रेविटेशनल वाटर, ठीक है। उस वाटर को हम लोग क्या कहेंगे, ग्रेविटेशनल वाटर। अब ग्रेविटेशनल वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, कर सकता प्लांट। देखो क्यों, क्योंकि फॉर एन एग्जांपल ये एक ट्री है, ठीक है, ये एक ट्री है और इसके यहाँ पे रूट्स निकले हुए, ठीक है, इस ट्री के इतने यहाँ पे रूट्स निकले हुए। तो ये जो ट्री है ये सिर्फ इतने ही एरिया में क्या कर सकता है, वाटर को एब्जॉर्ब कर सकता है, क्योंकि इसके आगे इसके रूट्स नहीं है, ठीक है, इसके रूट्स इसके आगे नहीं फैले हुए ना। इसका मतलब ये इतने ही एरिया में क्या कर रहा है, चीजों को एब्जॉर्ब कर पा रहा है। इस एरिया को, ठीक है, जिस एरिया में एब्जॉर्प्शन हो पा रही है, इस एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, राइजोस्फीयर, ठीक है, इस एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, राइजोस्फीयर। अब देखो अगर मैं बात करूं ग्रेविटेशनल वाटर की, जैसा मैंने अभी तुम लोगों को बताया कि ग्रेविटेशनल वाटर क्या होते जाएगा, हमेशा नीचे नीचे चलते जाएगा। तो जैसे ही वो राइजोस्फीयर के बाहर निकल गया, ठीक है, ग्रेविटेशनल वाटर ऐसे नीचे नीचे जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, अगर अगर वो ग्रेविटेशनल वाटर के बाहर निकल गया सॉरी राइजोस्फीयर के बाहर निकल गया, तो क्या हमारा जो वाटर, हमारा जो प्लांट है, क्या वो उसको पुल कर पाएगा? बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा जो रूट्स हैं वो वहां तक फैले ही नहीं हुए ना, ठीक है। हमारे रूट्स रूट्स तो सिर्फ इतनी दूर तक ही है, तो हमारा राइजोस्फीयर सिर्फ यहीं तक होगा, ठीक है। राइजोस्फीयर मतलब क्या, जो एक एरिया है, ठीक है, राइजोस्फीयर वो एक एरिया है जहां पे रूट्स क्या कर सकता है, एब्जॉर्प्शन कर सकता है। जहां तक रूट फैला हुआ है वो उसका राइजोस्फीयर है, ठीक है, समझ में आ रही बात। जहां तक रूट फैला हुआ है वो उसका क्या है, राइजोस्फीयर है। इतनी बातें क्लियर है। तो ग्रेविटेशनल वाटर कंपैटिबल नहीं है एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है, क्योंकि ये निकल जाता है बाहर। फिर अगर मैं बात करूं हाइड्रोस्पोक हाइड्रोस्कोपिक वाटर की, ठीक है, हाइड्रोस्कोपिक वाटर क्या होता है, ध्यान से सुनो। देखो वाटर सॉइल के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे सॉइल पार्टिकल्स प्रेजेंट है, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे क्या प्रेजेंट है, सॉइल पार्टिकल्स प्रेजेंट है। अब मैंने आपको पढ़ाया था अधेसिव फोर्स के बारे में कि वाटर का जो अधेसिव फोर्स होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है। इसका मतलब कुछ वाटर इसके साथ क्या कर जाएंगे, बाइंड कर जाएंगे, ठीक है, इसके साथ किसी फोर्स के थ्रू, अधेसिव फोर्स के थ्रू चिपक जाएंगे, सही बात है। ये जो ब्लू वाला है ये क्या था, आ, कोई सॉइल पार्टिकल था। तो सॉइल पार्टिकल क्या किए, सॉइल पार्टिकल क्या, वाटर के अंदर बहुत ही ज्यादा अधेसिव फोर्स होता है ना, बहुत अच्छा अधेसिव फोर्स होता है, तो वाटर क्या करेगा, चिपक जाएगा सॉइल पार्टिकल्स के ऊपर। इसका मतलब ये जो सॉइल पार्टिकल है ये इन वाटर को छोड़ने वाला नहीं है, तो ये वाटर कभी भी यूजफुल नहीं हो सकते एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है, ये वाटर कभी भी यूजफुल नहीं हो सकते एब्जॉर्प्शन के लिए। इतनी बातें क्लियर है। इसका मतलब हाइग्रोस्कोपिक वाटर भी नहीं अवेलेबल है, ठीक है, नहीं ये है एब्जॉर्प्शन के लिए। इतनी बातें क्लियर है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कंबाइन वाटर की, ठीक है, नेक्स्ट बात करूं कंबाइन। देखो कंबाइन वर्ड सुन के लग रहा है कि ये किसी चीज से कंबाइन होगा, ठीक है, ये किसी चीज से कंबाइन होगा। तो देखो सॉइल में सिर्फ, सॉइल में अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर सिर्फ वाटर नहीं प्रेजेंट होता, बहुत सारे और भी मेटल्स प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारे और एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे सिलिकॉन, ठीक है, जैसे एल्यूमिनियम। अगर ये सारी चीजें प्रेजेंट है, ठीक है, अगर ये सारी चीजें प्रेजेंट है तो हमारा वाटर क्या कर जाएगा, इसके साथ बाइंड कर जाएगा। वाटर हमारा है वो क्या कर जाएगा, एल्यूमिनियम या फिर सिलिकॉन के साथ क्या कर जाएगा, बाइंड कर जाएगा। अब जो वाटर इन एलिमेंट्स के साथ बाइंड कर रखा है, क्या वो एब्जॉर्प्शन कर सकता है? बिल्कुल भी नहीं कर सकता। सो कंबाइंड वाटर भी कंपैटिबल नहीं है एब्जॉर्प्शन के लिए। लास्ट अगर मैं बात करूं, so last is the capillary water, ठीक है, last is the capillary water. Capillary water क्या होता है, सुनो, for an example it is the soil, ये एक सॉइल है, ठीक है, और यहां पे क्या प्रेजेंट है, इसके बीच में वाटर प्रेजेंट है। ध्यान दो, इसके बीच में क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे वाटर प्रेजेंट है। तो अब वाटर के साइड साइड वाले जो कंपोनेंट है, ठीक है, साइड साइड वाले जो सॉइल्स है वो क्या कर रहे हैं, अधेसिव फोर्स दिखा रहे हैं। इसका मतलब ये सारे पार्टिकल्स तो यहां से चिपके हुए हैं, ठीक है, ये सारे पार्टिकल्स यहाँ पे चिपके हुए हैं। लेकिन कैपिलरी वाटर क्या होता है, किसी भी अगर आप वाटर को एक नॉर्मल से जगह पे रख दो तो अगर वो यहां यहां से अधेसिव फोर्स दिखा रहा है और वाटर की लेयर बढ़ते जा रही है, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती जा रही है, इसका मतलब वाटर क्या आने लगेगा, ऊपर आने लगेगा। तो ये जो बीच वाला वाटर है, ठीक है, ये किसी से भी बाइंड नहीं किया हुआ है। यहाँ पे साइड साइड वाले वाटर भले अधेसिव फोर्स से बाइंड किए हुए, लेकिन ये बीच वाला जो वाटर है ये कभी भी किसी से बाइंड नहीं किया हुआ है वाटर है। इस वाटर को हम लोग क्या कहते हैं, कैपिलरी वाटर, ठीक है, इस वाटर को हम लोग क्या कहेंगे, कैपिलरी वाटर, जो कैपिलरी के थ्रू क्या हो चुका है, ऊपर आ चुका है और ये किसी भी चीज से बाइंड नहीं है। सो यही वाटर सिर्फ और सिर्फ कंपेटेबल होता है एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है। यही वाटर पार्टिकल, ये जो वाटर है वो कंपेटेबल है किसके लिए, एब्जॉर्प्शन के लिए। तो इतनी चीजें समझ में आई, ठीक है, क्लियर है, इतना सब कुछ क्लियर है, ओके लेट्स गो। आगे क्या पढ़ना है हम लोग को, ये चीजें समझ में आ गई आप लोग को, सॉल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, सॉल्यूशन क्या होता है, वाटर पोटेंशियल क्या होता है। अगर आपको ये चीज समझ में आ गई तो आपको आगे की सारी चीजें एकदम इजीली समझ में आ जाएंगी। क्लियर है? ज्यादा देखो, ज्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है ये लेसन, ये लेसन बहुत ही ज्यादा सिंपल है। आप लोग बस जितना जितनी चीजें मैं बता रहा हूँ उतनी चीजें आप समझते जाइए, आपको सब कुछ इजीली क्लियर हो जाएगा। क्लियर? आ जाओ हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, absorption of water by root from soil, ठीक है। किस किस तरीके से जो वाटर है वो एब्जॉर्ब होता है रूट के थ्रू, ठीक है, किस किस तरीके से वो एब्जॉर्ब होता है रूट के थ्रू। तो अभी हम लोग क्या पढ़ेंगे, एब्जॉर्प्शन पढ़ेंगे। एब्जॉर्प्शन होने के बाद फिर हम लोग पढ़ेंगे कि वो रूट से ऊपर तक कैसे जाता है, ठीक है, रूट से ऊपर तक कैसे जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आप फिफ्थ फ्लोर पर रहते हो तो अगर आपके घर पे वाटर पहुंचाना है तो आपको क्या लगाने पड़ेंगे, नीचे मोटर्स लगाने पड़ेंगे, जिसके थ्रू क्या होगा, वाटर पुल होगा ऊपर, ठीक, सही बात है। लेकिन प्लांट के अंदर ऐसा कोई मोटर लगा हुआ है, प्लांट के अंदर कैसा कोई मोटर लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ है। लेकिन प्लांट के अंदर भी तो वाटर को मुझे टॉप तक पहुंचाना है, टॉप के लीव्स तक पहुंचाना है, तभी तो वो फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे। तो वो सारी चीजें कैसे होती है वो भी हम इस लेसन में पढ़ेंगे, जिसे हम लोग ट्रांसपीरेशन पुल कहेंगे, ठीक है। तो वो सारी चीजें भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अभी हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहला, that is absorption of water by root from soil. Soil के अंदर से कैसे एब्जॉर्प्शन होता है वाटर का, सब देख ध्यान दो। सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है इम्बाइबेशन, ठीक है। इम्बाइबेशन बहुत ही ज्यादा सिंपल सा टॉपिक है। इम्बाइबेशन मतलब क्या होता है कि अगर आप, ठीक है, अगर आप किसी भी चीज को वाटर वाले सॉल्यूशन में रखो और उसके अंदर कॉन्सेंट्रेशन उसकी कम है, फॉर एग्जांपल एक रेजिन है, रेजिन समझते हो, ठीक है, रेजिन समझते हो, उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, शायद मुनक्का बोलते हैं, ठीक है, किशमिश बोलते हैं, किशमिश, ठीक है, किशमिश बोलते हैं उसको। तो अगर आप किशमिश को पानी के अंदर रख दो, ठीक है, और आप दूसरे दिन उठ के देखो तो वो जो किशमिश है उसकी साइज क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर वाटर क्या हो चुका है, इंसर्ट हो चुका है, वाटर उसके अंदर क्या हो चुका है, जा चुका है, सही बात है। इसका मतलब अब वो जो किशमिश है, ठीक है, वो क्या बन चुका है, टर्जिड। ऐसे स्ट्रक्चर को जिसके अंदर क्या भर चुका है, वाटर भर चुका है, ऐसे फूल गया है वो, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, टर्जिड। ऐसे प्रोसेस को, ठीक है, ऐसे प्रोसेस को जिसके अंदर वाटर अंदर जाएगा, ठीक है, किसी भी चीज के अगर अंदर वाटर जाएगा ना, इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इम्बाइबेशन। समझ में आ रही बात? तो इम्बाइबेशन बहुत ही ज्यादा सिंपल है, कोई भी चीज लो उसके अंदर क्या बस वाटर घुसा दो, अगर वो वाटर घुस गया तो वो क्या हो जाएगा, टर्जिड टर्जिड हो जाएगा, उसकी बॉडी जो उसका बॉडी बोल सकते हैं या फिर उसका साइज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फूल जाएगा। इस उस चीज को हम लोग क्या कहेंगे, टर्जिड। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। ये क्या है, इम्बाइबेशन। एक और एग्जाम्पल आप लोग ले सकते हो, जैसे अगर मैं कोई वुड है, ठीक है, ड्राई वुड है, अगर मैं उसको वाटर के अंदर रख दूं कुछ टाइम के लिए तो वो भी क्या हो जाता है, फूल जाता है, इसके वजह से वो टूट जाता है। देखिए, देखे रहोगे ना आप लोग, तो वो भी किसके अंदर आएगा, इम्बाइबेशन के अंदर आएगा। इतनी बातें क्लियर है, सिंपल है इम्बाइबेशन। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें डिफ्यूजन की, तो देखो डिफ्यूजन बहुत ही ज्यादा सिंपल है, आप लोग ने पढ़ा होगा अपने लोअर स्टैंडर्ड्स में। क्या होता है देखो, अगर कोई भी चीज अगर कोई भी चीज का कॉन्सेंट्रेशन एक जगह पे ज्यादा है और दूसरी जगह पे उसका कॉन्सेंट्रेशन कम है, तो वो चीज हमेशा ट्रांसफर होगी higher concentration to lower concentration में। आप लोग ने एक्सपेरिमेंट देखा होगा कभी बचपन में कि एक दो पाइप ले लो, ठीक है, दो पाइप ले लो और उसको बीच से कनेक्ट कर दो और एक के अंदर पूरा पानी भर दो, ठीक है, और एक के अंदर आधा पानी भरो, तो पानी किस पाइप से किस पाइप में ट्रांसफर होगा। देखो मैं तुमको बना के दिखाता हूं, यहाँ पे देखो दो पाइप लिया मैंने, एक ये पाइप है, एक ये पाइप है, ठीक है, it is a pipe A, pipe B, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने पानी भर दिया यहां तक, इसके अंदर मैंने पानी भर दिया यहां तक, दिख रहा है यहां तक क्या है, पूरा पानी भरा हुआ है। और इसको मैंने कनेक्ट कर दिया एक छोटी सी पाइप से यहाँ पे, इसका मतलब इसमें से पानी इसमें ट्रांसफर हो सकता है और इसमें से भी पानी इसके अंदर ट्रांसफर हो सकता है। और दूसरा वाला जो ये है पाइप है, उसके अंदर मैंने सिर्फ इतना ही पानी भरा है, ठीक है, उसके अंदर मैंने सिर्फ कितना पानी भरा है, इतना पानी भरा है। तो अब तुम लोग मुझे ये बताओ कि किसमें अंदर से, देखो पानी जो है वो ए से बी ट्रांसफर होगा या बी टू ए ट्रांसफर होगा, ठीक है, पानी जो है वो ए टू बी ट्रांसफर होगा या बी टू ए ट्रांसफर होगा। सिंपल सी बात है, वो पानी कहां से ट्रांसफर हो रहा है, ए से हमेशा बी ही ट्रांसफर होगा। क्यों? क्योंकि चीजें हमेशा हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाती है। सही बात है, चीजें हमेशा कहां से जाती है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन। इसी चीज को डिफ्यूजन कहते हैं। सिंपल है, क्या कहा, देखो बहुत ही सिंपल है, डेफिनेशन पढ़ो क्या है इसकी, a movement of ion, atoms and molecule, ठीक है, किसका मूवमेंट हो रहा है, आयन का मूवमेंट की बात कर लो, एटम की मूवमेंट की बात कर लो, या फिर पूरे मॉलिक्यूल की मूवमेंट की बात करो। वाटर क्या है, वाटर मॉलिक्यूल है ना, पढ़ा होगा ना आप लोग ने केमिस्ट्री में, तो वाटर इज अ मॉलिक्यूल, तो मॉलिक्यूल ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, मॉलिक्यूल ट्रांसफर हो रहा है इसमें एक रीजन से, ठीक है, एक रीजन से ट्रांसफर हो रहा है of higher concentration to lower concentration. इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, डिफ्यूजन। समझ में आई बात? तो किसी भी चीज का ट्रांसफर, चाहे आयन हो, चाहे वो एटम हो, चाहे वो मॉलिक्यूल हो, वो चीज अगर ट्रांसफर हो रही है एक एक हायर कॉन्सेंट्रेशन से अगर लोअर लोअर कॉन्सेंट्रेशन, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, डिफ्यूजन। समझ में आई बात? सिंपल है डिफ्यूजन का मतलब। और यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, अब देखो डिफ्यूजन जैसे ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है, एक जगह से दूसरी चीज जगह चीजें जा रही है, हायर से लोअर चीज जा रही है, तो उसके बीच में कुछ ना कुछ प्रेशर बनेगा, उस प्रेशर को हम लोग क्या कहते हैं, डिफ्यूजन प्रेशर, ठीक है, उस प्रेशर को हम लोग क्या कहते हैं, डिफ्यूजन प्रेशर। अब diffusion pressure is directly proportional to diffusing particles, ठीक है, उस, उसके अंदर जितने भी पार्टिकल्स होंगे ना, उसके अंदर भी उतना ही प्रेशर लगेगा जितना डिफ्यूजन प्रेशर होगा। क्या नहीं समझे? देखो वापस समझो, यहाँ पे देखो इसके अंदर फॉर एग्जांपल H2O का मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये H2O का मॉलिक्यूल यहां से यहां ट्रांसफर हो रहा है, ये H2O का मॉलिक्यूल A to B क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। अब देखो, अब इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स होंगे इसके ऊपर इसके ऊपर कुछ प्रेशर लग रहा होगा, तभी ये एक एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है। कोई भी चीज को मोशन में लाने के लिए, ठीक है, कोई भी चीज को मोशन में लाने के लिए हमें क्या देना पड़ता है, एक फोर्स देना पड़ता है। पढ़ा है ना न्यूटन का लॉ। तो न्यूटन क्या कहते हैं कि कोई भी चीज को अगर आपको मोशन में लाना है तो उसे मुझे क्या देना पड़ेगा, एक कोई ना कोई फोर्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो जो फोर्स है, उस वो फोर्स क्या है, डिफ्यूजन प्रेशर। वो फोर्स क्या है, डिफ्यूजन प्रेशर। क्यों है? क्योंकि चीजें हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन मूव कर रही हैं, और वही डिफ्यूजन प्रेशर किसके ऊपर लगेगा, पार्टिकल्स के ऊपर भी लगेगा। इसका मतलब अगर डिफ्यूजन प्रेशर बढ़ा तो पार्टिकल्स के ऊपर, मतलब पार्टिकल्स भी क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे, और उनके ऊपर जो प्रेशर लग रहा है वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल सी चीज लिखी हुई है, ध्यान दो, यहाँ पे सिंपल सी चीज लिखी हुई है कि diffusion pressure is, diffusion pressure को हम लोग डीपी बोला गया, ठीक है, DP is directly proportional to diffusing particle. समझ में आया इतना, ठीक है, क्लियर है। अब देखो यहाँ पे एक नॉर्मल सा स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है डिफ्यूजन का, डिफ्यूजन का डायग्राम है। तो यहाँ पे बीच में एक सेल मेम्ब्रेन बनाई हुई है, it is a cell membrane. किससे बनी है ये सेल मेम्ब्रेन? अच्छा अब सही है स्पेलिंग। सेल मेम्ब्रेन किससे बना हुआ है, फॉस्फोलिपिड से। ओके देखो यहाँ पे, ठीक है, ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये किससे बना हुआ है, फॉस्फोलिपिड से। फॉस्फोलिपिड क्या होता है, देखो एक फॉस्फोरस का मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, एक फॉस्फोरस का मॉलिक्यूल होता है और उससे लिपिड जुड़ा हुआ है, ठीक है, दिख रहा है यहाँ पे एक फॉस्फोरस का मॉलिक्यूल है, उससे क्या जुड़ा हुआ है, लिपिड जुड़ा हुआ है। तो हमेशा ये जो लिपिड वाला मॉलिक्यूल होता है, ठीक है, it is a hydrophobic, it is a hydrophobic. Hydrophobic मतलब क्या होता है, पानी से डरने वाला, ठीक है, जिस इंसान को या जिस भी ऑर्गेनिज्म को, जिस भी चीज को पानी से डर लगता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रोफोबिक। तो ये जो लिपिड वाला पार्ट है, ठीक है, दिस वाला, ये वाला पार्ट, ये क्या है, हाइड्रोफोबिक है। तो ये कभी भी पानी के कांटेक्ट में नहीं जाना चाहता, ठीक है, ये कभी भी पानी के कांटेक्ट में नहीं जाना चाहता। साथ ही साथ ये जो फॉस्फोरस वाला पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, इट इज अ हाइड्रोफिलिक. ये क्या है, हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक मतलब क्या, जिसको प्यार हो किसी चीज से, प्यार, फिलिक मतलब लव, ठीक है, तो इसको क्या है, पानी से प्यार है, समझ में आ रही बात। तो ये पानी के कांटेक्ट में रह सकता है, लेकिन ये वाला पानी के कांटेक्ट में नहीं रह सकता। इसीलिए हमेशा phospholipid double bond form, double membrane form करते हैं। दिख रहा है यहाँ पे, देखो एक ये वाली मेम्ब्रेन यहाँ पे और एक ये वाली मेम्ब्रेन यहाँ पे, जिससे ये दोनों लिपिड कभी भी पानी के कांटेक्ट में नहीं रहेंगे, लेकिन ये जो फॉस्फो वाला पार्ट है ये हमेशा किसके कांटेक्ट में रहेगा, पानी के कांटेक्ट में रहेगा। समझ में आ रही बात। सो इसीलिए यहाँ पे क्या है, दो बॉन्ड, दो ये है चेन है, ठीक है, यहाँ पे डबल मेम्ब्रेन है, समझ में आ रही बात। अब ये डबल मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पे एक छोटा सा स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग कहते हैं वाटर सिलेक्टिव पोर, ठीक है, एक वाटर सिलेक्टिव छोटा सा छेद है जिसके थ्रू क्या जा रहा है, वाटर का, वाटर एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है। तो अब देखो यहाँ पे भी कुछ वाटर मॉलिक्यूल है और यहाँ पे भी कुछ वाटर मॉलिक्यूल है। तो अगर यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हुई, ठीक है, यहाँ पे अगर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हुई तो ये कैसे मूव करने लगेंगे, ऐसे ऐसे मूव करने लगेंगे। कलर चेंज कर दे थोड़ा सा, ये देखो अब ये कुछ ऐसे ऐसे मूव करने लगेंगे, मतलब ये अगर यहाँ की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है तो ये इस कॉन्सेंट्रेशन से कहाँ मूव करने लगेंगे, अंदर साइड मूव करने लगेंगे। सही बात है, यही तो होता है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन का मतलब भी तो यही तो होता है कि कोई भी चीज आपकी एक जगह से, ठीक है, एक हायर कॉन्सेंट्रेशन से कहां जाए, लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाए, इसी चीज को डिफ्यूजन कहते हैं। समझ में आया? ठीक है, सिंपल है, एकदम सिंपल है। आओ नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं ऑस्मो ऑस्मोस के बारे में, ठीक है, ऑस्मोसिस के बारे में। देखो ऑस्मोसिस क्या होता है, ऑस्मोसिस भी बहुत ज्यादा सिंपल है। अगर आपको डिफ्यूजन समझ में आ गया तो आपको ऑस्मोसिस भी समझ में आएगा। डिफ्यूजन क्या मैंने बताया था, कोई भी चीज हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाती है। ऑस्मोसिस क्या है, आप इसमें भी आपको हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाना है, बस आपको बीच में एक मेम्ब्रेन लगा देनी है सेमी परमिएबल की, ठीक है, आपको एक मेम्ब्रेन मेम्ब्रेन लगा देनी है, जो जो कौन सी मेम्ब्रेन है, सेमी परमिएबल की। कौन सी मेम्ब्रेन होती है सेमी परमिएबल की, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था लेक्चर के, क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन क्या होती है, सेमी परमिएबल, और सेल वॉल क्या होती है, फ्रीली परमिएबल। मतलब सेल वॉल क्या कर सकता है, हर एक चीज को अपने अंदर डाल सकता है, लेकिन सेल मेम्ब्रेन किसी भी चीज को, हर एक चीज को अंदर नहीं डालता, सिर्फ वाटर को और कुछ स्मॉल स्मॉल आयन को अपने अंदर से पास होने की इजाजत देता है। समझ पा रही बात? तो फॉर एन एग्जाम्पल यहां पे एक एक कंटेनर ले लो, ठीक है, और इस कंटेनर के बीच में, इस कंटेनर के बीच में यहां पे तुम एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दो, ठीक है, एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दो। अब यहां पे तुम्हें क्या करना है, ध्यान से सुनो, यहां पे तुम्हें वाटर बढ़ा देना है, ठीक है, वाटर की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा रखनी है, और इसके अंदर भी तुम्हें वाटर की कॉन्सेंट्रेशन रखनी है, सही है। तो यहां पे भी सॉल्वेंट है, यहां पे भी सॉल्वेंट है, लेकिन इस सॉल्वेंट के साथ साथ आपको इस साइड कुछ सॉल्यूट ऐड कर देना है। तो फॉर एग्जाम्पल ये जो येलो कलर में है, this are the solute, ये क्या है, सॉल्यूट है। समझ में आ रही बात? तो यहाँ पे कुछ ज्यादा सॉल्यूट है। अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पे भी कुछ सॉल्यूट है, लेकिन सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा कहां पे है, इस साइड, ठीक है, सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा कहां पे है, इस साइड। तो अभी मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि अगर सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी, ठीक है, सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन अगर बढ़ जाएगी तो उससे वाटर का जो वाटर ये होता है, वाटर पोटेंशियल होता है, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। वाटर पोटेंशियल क्या होता है, जितना ज्यादा प्योर वाटर होगा, ठीक है, जितना ज्यादा प्योर वाटर होगा उतना ही वाटर पोटेंशियल ज्यादा होता है। मैंने अभी आप लोगों को पढ़ाया था, सही बात है। तो इसका देखो, इसके अंदर सॉल्यूट की लेवल कम है, मतलब ये क्या है, इसका जो वाटर पोटेंशियल है वो क्या होगा, ज्यादा होगा, सही बात है। जिसका वाटर पोटेंशियल है वो क्या होगा, ज्यादा होगा एज कंपेयर टू this. तो हमेशा पानी इस जगह से, ठीक है, इस कॉन्सेंट्रेशन, इसका मतलब ये हायर कॉन्सेंट्रेशन हो गया, तो हमेशा इस जगह से कहां मूव होगा, इस साइड मूव होगा, सही बात है। और ये है बीच की semi permeable membrane, semi permeable membrane, सही बात है, ठीक है। इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस कितना सिंपल है। ऑस्मोसिस क्या है, किसी भी चीज को आपको हायर से लो, लोअर कॉन्सेंट्रेशन मूव करना है, बस बीच में आपको क्या लगा देना है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। अब सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से सिर्फ वाटर ट्रांसपोर्ट हो पाएगा, जो आयंस है उनका ट्रांसपोर्टेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इतनी बातें क्लियर है, समझ में आया बात? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ऑस्मोसिस समझ में आया। अब ऑस्मोसिस तीन टाइप के होते हैं, ठीक है। ऑस्मोसिस कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। यहाँ पे आप लोगों को समझ में आएगा, देखो ध्यान दो, तीन तीन बीकर ले लो, तीन बड़े बड़े बीकर ले लो, और तीनों के अंदर मुझे क्या करना है, एक कंडीशन बनानी है। देखो पहला वाला जो बीकर है, इस इसको हम लोग कहें, इसमें हम लोग कौन सी कंडीशन बनाएंगे, आइसोबैरिक कंडीशन बनाएंगे। कौन सी कंडीशन बनाएंगे इसके अंदर, आइसोबैरिक कंडीशन। अभी समझ में आएगा आइसोबैरिक क्या होता है, हाइड्रोस्पोकिक हाइड्रोस्पोरिक क्या होता है और हाइपोस्पोरिक क्या होता है, सब समझ में आएगा, ठीक है। अभी इतनी बातें समझ में समझ लो अभी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग वाटर रखेंगे, इसके अंदर वाटर है, लेकिन इसकी वाटर की कॉन्सेंट्रेशन, इस, इस इसकी वाटर की कॉन्सेंट्रेशन इतनी ज्यादा नहीं होगी, ठीक है। इसकी वाटर की कॉन्सेंट्रेशन इतनी ज्यादा नहीं होगी, मतलब इसके अंदर कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट होंगे, ठीक है। कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स ऑफ क्या प्रेजेंट होंगे, सॉल्यूट प्रेजेंट होंगे। तो यहाँ पे कुछ सॉल्यूट है, यहाँ पे कुछ सॉल्यूट है। सेम अगर मैं इसकी बात करूं तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दो, ठीक है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दो, तो इसका मतलब इसकी कॉन्सेंट्रेशन अगर बढ़ रही है, ध्यान दो, अगर इसकी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रही है तो मतलब सॉल्यूट का लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि वाटर पोटेंशियल अगर आपको बढ़ाना है, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन अगर आपको बढ़ाना है तो प्योर वाटर ज्यादा होना चाहिए। तो इसके इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर सॉल्यूट ज्यादा नहीं होंगे। अगर मैं बात करूं दूसरा, तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन कम कर दो, इसकी कॉन्सेंट्रेशन कम कर दो, तो अगर आप इसकी कॉन्सेंट्रेशन कम कर दोगे, ठीक है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन अगर आप कम कर दोगे तो यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा, ज्यादा आपको सॉल्यूट डालने पड़ेंगे। जितना ज्यादा सॉल्यूट उतना ज्यादा वाटर रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। सही बात है, यही अभी आप लोगों को पढ़ाया था ना कि जितना ज्यादा सॉल्यूट होगा, ठीक है, जितना ज्यादा क्या होगा, सॉल्यूट होगा, उतना वाटर रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा और वो मूव नहीं कर पाएगा। और अगर वाटर मूव नहीं कर पाया तो उसकी वाटर पोटेंशियल यानी उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गई, कम हो गई। सिंपल सी बात है, तो इसका कॉन्सेंट्रेशन भी क्या हो गया, कम हो गया। तो अगर मैं इन सारे सॉल्यूशंस के अंदर सेल डालूं, ठीक है, हमारा सेल डालूं, अब सेल के अंदर कौन कौन सी चीजें होती है, दो चीजें होंगी, एक हमारा सेल मेम्ब्रेन और एक सेल वॉल। ध्यान दो यहाँ पे। सो फॉर एन एग्जाम्पल ये मेरा सेल वॉल है, ठीक है, ये मेरा क्या है, सेल वॉल है, और इस सेल वॉल के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये क्या है, सेल मेम्ब्रेन, दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, ये सेल मेम्ब्रेन है। और वाटर के आ, सेल के अंदर, प्लांट सेल की बात करूं तो प्लांट सेल के सेल के अंदर बहुत बड़ा वैक्यूल प्रेजेंट होता है, कुछ ऐसे मैसिव सा वैक्यूल प्रेजेंट होता है। तो सेम ऐसी चीजें मुझे तीनों में बनानी पड़ेगी। यहाँ पे भी कुछ एक ऐसा सेल प्रेजेंट होगा जिसके ऊपर क्या है प्रेजेंट है, सेल वॉल प्रेजेंट है। फिर इसी सेल वॉल के अंदर क्या सबके अंदर प्रेजेंट होगा, सेल मेम्ब्रेन। तो यहाँ पे भी एक सेल मेम्ब्रेन है, यहाँ पे भी एक सेल मेम्ब्रेन है, और इन सबके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, एक वैक्यूल प्रेजेंट होगा।
सही बात है। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, इसके अंदर भी एक वैक्यूल और इसके अंदर भी एक वैक्यूल। अब समझो यहां पे जिसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा नहीं है, ठीक है, ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन किसकी है, इसकी, इसमें सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, इसका मतलब यहां पे वाटर की कॉन्सेंट्रेशन कम है। तो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन किस केस में ज्यादा है, यहां पे इस केस में ज्यादा है। इसका मतलब क्या होगा कि यहां से, ठीक है, आप देखो यहां पे वाटर की कॉन्सेंट्रेशन क्या ज्यादा है, मतलब वाटर जो है वो अंदर साइड मूव करने लगेगा, ठीक है, वाटर जो है वो अंदर साइड मूव करने लगेगा, सही बात है कि नहीं, ठीक है, सही बात है। अगर वाटर अंदर साइड मूव कर रहा है, ठीक है, वाटर अंदर साइड मूव कर रहा है, तो अंदर वाला जो सेल मेम्ब्रेन है, अब सेल मेम्ब्रेन क्या है, वाटर को पास करने देता है क्योंकि वो सेमी परमिएबल है। तो वाटर अगर अंदर साइड मूव करेगा तो ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये पूरी फूल जाएगी, कुछ ऐसी सी हो जाएगी, सही है, सेल मेम्ब्रेन क्या हो जाएगी, पूरी फूल जाएगी, ठीक है। ऐसे सेल को हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे सेल को हम लोग कहते हैं टर्जिड सेल। ऐसे सेल्स को हम लोग क्या कहते हैं, टर्जिड सेल। इतनी बातें समझ में, तो एक फॉर्मेशन हम लोग ने समझ लिया टर्जिड सेल का कि टर्जिड सेल कैसे फॉर्म होता है। दूसरी अगर मैं बात करूं कि इसके अंदर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, यहां पे किसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, सॉल्यूट का, मतलब वाटर जो वाटर पोटेंशियल है वो क्या हो जाएगा, कम। इसका मतलब वाटर पोटेंशियल कम हो गया तो वाटर कहां भागने लगेगा, बाहर भागने लगेगा। इसका मतलब जो सेल है, ठीक है, सेल है उसके अंदर क्या हो जाएगा, वाटर का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा, सही बात है। तो इसके अंदर अगर इसकी मैं बात करूं सेल मेम्ब्रेन की, तो सेल मेम्ब्रेन इसकी कुछ ऐसी सी चिपक जाएगी, यहाँ पे कुछ ऐसी सी चिपक जाएगी, और यहाँ पे जो स्पेस बचा है सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल के बीच में, इसमें क्या भर जाएगा, इसमें ये वाटर भर जाएगा। वाटर इन द सेंस ये वाला जो सॉल्यूशन है वो क्या हो जाएगा, इसके अंदर भर जाएगा। इतनी बातें क्लियर है। ऐसे सेल्स को, ऐसे सेल्स को जो जैसे चिपक जाएंगे, ठीक है, जिनके अंदर सारा सेल क्या हो गया, बाहर हो गया, इसे हम लोग कहेंगे प्लाज्मोलाइड सेल। इसे हम लोग क्या कहेंगे, प्लाज्मोलाइड सेल। तो आपको समझ में आ गया प्लाज्मोलाइड सेल भी क्या होता है, ठीक है, जिसके अंदर से वाटर क्या हो चुका है, पूरी तरह से एक्सट्रैक्ट हो चुका है। और लास्ट अगर मैं बात करूं आइसोबैरिक कंडीशन में, इसमें क्या होने वाला है, इसका कॉन्सेंट्रेशन, जितना कॉन्सेंट्रेशन सेल का है उतना ही कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे किसका है, वाटर का भी है, बाहर के सॉल्यूशन का भी है। तो इसके अंदर वाटर अंदर भी जाएगा और वाटर बाहर भी आएगा, ठीक है, पानी अंदर भी जाएगा और पानी बाहर भी आएगा। तो ऐसे कंडीशन को, ऐसे सेल को हम लोग क्या कहेंगे, फ्लैसिड सेल। समझ में आ गई बात, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, फ्लैसिड सेल। ये वाला जो सेल है जहां पे फूल गया है पूरा सेल, इसे हम लोग क्या कहेंगे, टर्जिड सेल। टर्जिड सेल मैंने आपको इसमें भी बताया, पढ़ाया था रेजिन वाले इसके अंदर भी, तो वो भी टर्जिड सेल है, और इसकी इसे हम लोग क्या कहेंगे, प्लाज्मोलाइड सेल। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, समझ में आ गया। और एक चीज समझ लो, ये है ऑस्मोसिस आपको समझाना, एक और चीज समझ लो, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है। देखो मैंने आपको ऑस्मोसिस का मतलब क्या बताया था कि कोई भी चीज हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जा रही है, बस उसके बीच में क्या प्रेजेंट होना चाहिए, एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होनी चाहिए। तो इसमें जो भी वाटर के मॉलिक्यूल जब इस परमिएबल पे हिट करेंगे तो कुछ प्रेशर लगाते हैं, ठीक है। इस मेम्ब्रेन पे क्या लगाएंगे, कुछ प्रेशर लगाएंगे। Nothing but this pressure is a osmotic pressure, मतलब ऑस्मोसिस होने के लिए जो प्रेशर लग रहा है उसी प्रेशर को हम लोग क्या कहेंगे, ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो आई होप आपको ये सारी चीजें इस लेक्चर में समझ में आ गई होंगी। तो अगर आपको वीडियो सच में पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर से करना, चैनल को सब नया आया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना और बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।